श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, आज हम बात करेंगे सलाह। ये हम जानते हैं कि सलाह चाहे ज्योतिष की हो, चाहे बिजनेस कॉरपोरेट की हो, चाहे कानून विदों की हो, या हमारे माँ बाप की हो, या हमारी कोई डॉक्टरी सलाह हो। यदि हम सलाह की बात करें, एक कंसल्टेंसी हम उसे कहते हैं, तो डॉक्टर भी कंसल्टेंसी करता है, वकील भी कंसल्टेंसी करता है, ज्योतिष भी करता है, और दुनिया में जितने भी काम हैं वो कहीं ना कहीं हम दूसरों की सलाह हमें लेनी पड़ती है। ऐसा कहा जाता है कि व्यक्ति कितना भी समझदार हो, उसे रोटी की, बुद्धि की और सहायता की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। रोटी की, बुद्धि की और सहायता की। अब सहायता यदि हमें सलाह के रूप में मिल रही है तो उसे हम कंसल्टेंसी कहते हैं। आज हम इस वीडियो में जानेंगे मित्रों कि किस प्रकार एक अच्छा कंसल्टेंट बन सकते हैं या हम उसकी, हम एक कंसल्टेंसी की एक कंपनी भी चला सकते हैं। तो ये हाथ में हम कैसे दिखेंगे, आइए जानते हैं। देखिए मित्रों, मैं सबसे पहले कुछ डिवीज़न आपको बताना चाहता हूँ जो बहुत इम्पोर्टेंट है और बहुत गहनता से, बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिए। ये आपके जीवन के बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर दे देगा। तो सबसे पहले एक डिवीज़न समझिए। डिवीज़न अगर हम हाथ का यहाँ से खींच लें, चलिए थोड़ा सा मैं और इसको, अब देखिए बिल्कुल मध्य हथेली से हमने खींचा। अब मध्य हथेली से जब खींचा तो ये वाला जो पार्ट है ये हमारा व्यक्तिगत ज़िंदगी से ज़्यादा जुड़ा हुआ है। हमारी व्यक्तिगत जीवन से ये वाला हिस्सा ज़्यादा जुड़ा हुआ है। और अगर हम उसको लेफ़्ट की तरफ देखते हैं, इस तरफ, तो हमारा ये बताता है कि हमारी सोशल लाइफ, हमारी प्रोग्रेस की लाइफ, जहाँ हमारी ब्रांचेस निकलेगी और हम दुनिया में किस प्रकार पदार्पण करेंगे, ये बताता है। तो मित्रों, ये एक अच्छा डिवीज़न। देखिए, जैसे गुरु का पर्वत है तो आपका ज्ञान बताएगा, अब शनि का पर्वत है तो आपकी संपत्ति बताएगा, ये सूर्य है, ये ये आपका बाहर की तरफ का विस्तार है, ये बुद्धि है, बिजनेस है, ये आपका चंद्र है, मन है जो बाहर जाएगा, आपके पास रहेगा, और आउटर मंगल है, और ये आपके घर के अंदर शुक्र है, ये आपके खुद का पराक्रम है मंगल। तो ये वाली लाइन का डिवीज़न आप समझ लीजिए। अब इस लाइन के अंदर अब एक बहुत महत्व वाली बात मैं अब बोलने जा रहा हूँ मित्रों। मैं एक बार फिर से इस लाइन को बनाता हूँ और आप देखिए, ये लाइन आपने बनाई, ठीक है, ये हो गया इस तरफ का जो क्षेत्र हो गया, ये आपके स्वयं का व्यक्तित्व हो गया, और यहाँ का जो क्षेत्र है वो सोशल हो गया। अब जब हम इस लाइन को गौर से देखते हैं तो आप देखिए मित्रों कि अगर ये शनि पर्वत है, ये राहु का पर्वत है और ये केतु का पर्वत है, तो मित्रों ये देखिए कि इस लाइन ने इन तीनों को डिवाइड कर दिया। तो शनि का पर्वत अब हमारे दोनों हिस्सों से जुड़ा है, हमारा अपना भी है, व्यक्तिगत जीवन को भी दिखाएगा और बाहर भी दिखाएगा, क्योंकि ये बीच में से बाइफरकेट हो गया। उसी प्रकार राहु हमारे व्यक्तित्व को भी दिखाएंगे और हमारे बाहर जो दुनिया है उसको भी दिखाएंगे, केतु भी उसी प्रकार दिखाएंगे। तो मित्रों मेरे कहने का मतलब है ये जो तीन पर्वत होते हैं शनि, राहु और केतु, ये हमारे व्यक्तिगत जीवन को भी प्रभावित कर देते हैं और हमारे सोशल लाइफ को भी बहुत तगड़ा प्रभावित करते हैं और उन दोनों का प्रतिनिधित्व करते हैं, क्योंकि ये बीचों बीच में बैठते हैं और इसे हम वायु की पट्टी भी कहते हैं। ये तीनों पर्वत वायु तत्व को, वायु तत्व का प्रतिनिधित्व करते हैं। कंसल्टेंसी एक अच्छी चलाने के लिए, एक अच्छा कंसल्टेंट बनने के लिए, चाहे वो किसी भी फील्ड का हो, वो स्टील मैन्युफैक्चरिंग का भी हो सकता है, वो फैक्ट्री स्टैब्लिशमेंट का भी हो सकता है, तो उसके लिए सबसे अच्छा, सबसे पहले हम उसका गुरु देखेंगे। तो अब हमें गुरु क्या देगा? हमें गुरु ज्ञान देगा। गुरु हमें ज्ञान देगा और किस किस प्रकार देगा ज्ञान? ज्ञान है क्या? ज्ञान पुस्तकीय ज्ञान के अलावा क्या है? ज्ञान पुस्तकीय ज्ञान के अलावा क्या है? वो है हमारी समझ, हमारी इंफॉर्मेशन, हमारा ब्रेन। हम किस प्रकार अपने ज्ञान, जिसे कहते हैं विद्या, ये गुरु से देखेंगे। तो मित्रों गुरु का पर्वत बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर साधारणता भी बना हुआ है तो कुछ एक अच्छे चिन्ह उसके ऊपर ज़रूर होने चाहिए। जिस प्रकार देखिए यहाँ पे एक रेक्टेंगल भी बना हुआ है, ऑलमोस्ट ये एक मंदिर का साइन बना हुआ है, ये एक मंदिर का साइन बना हुआ है। तो अब देखिए ज्ञान तो मिल गया, अब क्या केवल व्यक्ति के पास में ज्ञान हो गया तो सब कुछ हो हो जाएगा जीवन में? नहीं, ऐसा नहीं होगा। ज्ञान आपके पास होगा तो क्या आप उस ज्ञान का इस्तेमाल अपने स्वयं के विकास के लिए कर पाएंगे? तो ज्ञान से बढ़कर बुद्धि कही गई है, क्योंकि बुद्धि उसको कंट्रोल करती है। बुद्धि अंकुश है, जैसे हाथी एक ज्ञान है तो अंकुश वो बुद्धि है, तो बुद्धि का पर्वत बुध, बुध का क्षेत्र बताएगा। तो बुद्धि आपके पास में होना चाहिए, तभी तो उस आप ज्ञान का कुशलता से, कार्य क्षमता से इस्तेमाल करके सफलता की ओर बढ़ेंगे। आपने कहानी सुनी होगी चार राजकुमारों की जो शिक्षा प्राप्त करके चले और जंगल में उनको एक मृत जानवर का शरीर पड़ा हुआ मिला, जो अंग भंग के रूप में पड़ा हुआ था। तब एक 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 राजकुमार ने क्या किया कि वो चारों बहुत ज्ञानी थे और उसने क्या किया कि उसको समेट के हड्डी वड्डी बना के सब कुछ उसको खड़ा कर दिया, कंकाल बना दिया। दूसरे ने क्या किया, उसका चमड़ा, उसके, उसकी उसकी मांसपेशियाँ और शरीर के अवयव बना लिए ज्ञान से। और तीसरे ने क्या किया, इसके पहले कि वो उसमें जान फूके, चौथा बोला कि मैं पेड़ पेड़ पे चढ़ जाता हूँ। चौथा व्यक्ति पेड़ पे चढ़ गया और तीसरे ने उसमें जान फूक दी। अब शेर जिंदा हो गया। ज्ञानी तो थे सभी, लेकिन वो ज्ञान आत्मघात के रूप में काम आया और शेर जिंदा होकर तीनों को खा गया। जो पेड़ पे चढ़ गया था वो बुद्धिमान व्यक्ति था। तो ये होता है हमारी बुद्धि। तो ज्ञान को जो कंट्रोल कर ले मित्रों, ऐसा दर्शन में भी कहा गया। दर्शन को समझिए, भारतीय संस्कारों को समझिए, ज्योतिष जीवन, इसका अमृत इस वीडियो में इस समय निकल रहा है, गहनता से समझिए। ये हो गई बुद्धि। तो जब ज्ञान का कॉम्बिनेशन बुद्धि के साथ होता है तब व्यक्ति अपने प्रायोजन में सफल होता है। और बहुत समय हमको अपने आप को बुद्धि से बढ़कर भी, मित्रों यहाँ आप समझिए, बुद्धि से बढ़कर भी विवेक की ज़रूरत पड़ती है। विवेक को विद्वानों ने बुद्धि और ज्ञान से बढ़कर बताया है, लेकिन जो विवेक है वो आएगा ज्ञान और बुद्धि से, लेकिन उससे हमेशा बढ़कर है। बिनु सत्संग विवेक ना होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोही। बिनु सत्संग विवेक ना होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोही। तो व्यक्ति में जब विवेक जागता है तो व्यक्ति कंसल्टेंट बन सकता है और उसकी सलाह उसकी प्रोफेशनल ग्रोथ में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती है, उसको फीस मिलती है, उसको शुल्क मिलता है, वो कंपनी खोलता है या क्लिनिक खोलता है या अपना कार्यालय खोलता है। और मित्रों ये हमारी मध्यमा है, ये हमारी अनामिका है, रिंग फिंगर। अब इसके बीच में से जो रेखा निकलती है, ये जैसे निकली है, तो ये, ये रेखा वाकई ज्ञान, बुद्धि और विवेक की रेखा होती है, जिसे हम बहुत अच्छा नॉलेज लाइन भी कहते हैं। एजुकेशन तो हो गया, इंफॉर्मेशन भी मिल गई, अब आया बात नॉलेज पे। तो ये होती है विवेक की रेखा। तो अगर आपके मध्यमा और आपकी अनामिका के बीचों बीच में ऐसी कोई लाइन बन रही है, तब आप एक अच्छे कंसल्टेंट बन सकते हैं। और यदि आप कोई कंसल्टेंसी खोलना चाह रहे हैं तो मित्रों ये काम ज़रूर कर लीजिए। गुरु का पर्वत अच्छा हो, आपका बुध का पर्वत अच्छा हो और ये दोनों लाइनें बनी हो, तो व्यक्ति के पास ज्ञान भी होगा, बुद्धि भी होगी और विवेक भी होगा।
विवेक को ज्ञान और बुद्धि से बढ़कर बताया गया है। एक और उदाहरण समझ लीजिए, हमारे देश में बहुत सारी राजनीति चलती है। अब एक आईएएस ऑफिसर जिसके पास ज्ञान अच्छा होता है और उसको अपनी बुद्धि से निर्णय लेने पड़ते हैं, लेकिन वो निर्णय नहीं ले पाता है बुद्धि से। क्यों नहीं ले पाता है? क्योंकि उसका विवेक, उसका यहाँ पे विवेक उसको बताता है कि ये वाले काम को डिले कर दो, ये वाले काम को छोड़ दो। क्यों? क्योंकि इसके अंदर पॉलिटिकल लफड़ा बहुत ज़्यादा होता है। तो जब ज्ञान और बुद्धि से भी बढ़कर विवेक को माना गया है तो मित्रों इस विवेक की ताकत को समझिए। हमको कभी-कभी निर्णय छोड़ देने पड़ते हैं। हमारे पास बुद्धि है, हम ले सकते हैं, लेकिन कभी-कभी हम टाल देते हैं या नहीं लेते हैं, जिसको सरकारी भाषा में कहा जाता है डोंट डू डोंट रिफ्यूज़. करो भी मत और रिफ्यूज़ भी मत करो, मना भी मत करो और काम भी मत करो। क्यों? क्योंकि उसमें कुछ ऐसे इंटरेस्ट हो सकते हैं जो आगे जाकर उस अफसर को बहुत तंग कर दें। तो मित्रों, कहने का मतलब है, इस वीडियो बनाने का जो पर्पस है, यदि आप लोग अपनी कंसल्टेंसी चलाना चाह रहे हैं तो आपके हाथ में यहाँ पे एक रेखा या दो रेखा, अगर दो हो तो बहुत ही अच्छा, ये दोनों रेखा है। और अगर ये रेखा होगी तो आपका गुरु भी अच्छा होगा, जिसको ज्ञान कहते हैं, और इस आपकी बुद्धि भी अच्छी होगी। चलते चलते मित्रों एक आ, मैं बात कहना चाहता हूँ। देखिए, शिक्षा का उद्देश्य क्या है? शिक्षा का उद्देश्य है विद्या, इंफॉर्मेशन। और इंफॉर्मेशन का उद्देश्य क्या है? इंफॉर्मेशन का उद्देश्य है बुद्धि, विजडम, जिसे लॉर्ड ऑफ विजडम किसे कहा गया है? गणेश भगवान को। क्योंकि ज्ञान तो सभी के पास है, भारत में जो पैदा होगा धरती ऐसी, उसके पास ज्ञान तो आ ही जाएगा। तो क्या वो बुद्धि से काम कर पाएगा, लॉर्ड ऑफ विजडम? तो अगला स्टेज आता है, सबसे पहले आया एजुकेशन, उसका इंफॉर्मेशन, और उस इंफॉर्मेशन से हमको विजडम क्रिएट करना है, तर्क शक्ति हमको बनानी है। और जब विजडम होता है तो व्यक्ति आइकन बन जाता है समाज में, और जब आइकन बन जाता है तो एक कैरेक्टर बन जाता है, एक चरित्र बन जाता है। आपन तेज संहारो आपे, तीनों लोक हाँकते कापे। ये चालीसा में कहा गया है हनुमान जी की। कब होगा ऐसा? कब होगा ऐसा? जब शिक्षा से चरित्र बनेगा। तो शिक्षा से इंफॉर्मेशन आएगी, इंफॉर्मेशन से विजडम आएगा, विजडम से आप बड़े बन जाएंगे, आइकन बन जाएंगे, आइकॉनिक पर्सनैलिटी बन जाएंगे। अब वो पर्सनैलिटी क्या एक अच्छा चरित्र बनेगा, कैरेक्टर।
ये हमारे देश में जो ज्ञान और विद्या है उसका टारगेट होता है। तो जीवन में ज्ञान विज्ञान का टारगेट होता क्या है? वो होता है कैरेक्टर, एक चरित्र बनाना। और जब ये तीनों चीज़ व्यक्ति के पास में है तो उसे जल, जल्दी से जल्दी कंसल्टेंसी के बारे में सोचना चाहिए। और यदि आप कंसल्टेंसी चला रहे हैं तब आपकी बल्ले बल्ले है। आपन तेज संभारो आपे, तीनों लोक हाँकते कापे। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए मेरे इस वीडियो को जो आप देख रहे हैं Palm Blog चैनल पर। इसे सब्सक्राइब ज़रूर करते जाना मित्रों, आगे और इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं पेश करूंगा। बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।